Hey guys, hi, welcome back to my channel a bookworm A K A keeda। पहले तो आप सब कैसे हैं? आई होप that कि आप सभी ने मेरे पिछले वीडियोस को पसंद किया होगा और लाइक करा होगा, और इसीलिए आज मैं अपने एक नए स्टोरी के साथ आप सभी के सामने हाजिर हूँ। पर इस स्टोरी को सुनाने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप खुद से एक सवाल पूछें कि क्या कोई मर के वापस आ सकता है? क्या किसी के प्यार में इतनी ताकत है कि वो भगवान से अपने प्यार को छीन ले? अब इस सवाल को तो आपको इस स्टोरी को सुनते सुनते सोचना होगा। तो आज जो मैं स्टोरी सुनाने जा रही हूँ उस स्टोरी का नाम है the girl who knew too much और इसके ऑथर हैं मिस्टर VIKRANT KHANNA। तो चलिए अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। ये स्टोरी शुरू होती है एक पार्क से, जहाँ पे एक तेरह साल की बच्ची अपने अकेलेपन के साथ बैठी हुई है और रो रही है। दूर से उसको एक लड़का बहुत देर से ताक रहा होता है और फाइनली वो उसके पास जाकर बैठ जाता है और आके उसके बगल में बैठकर कहता है, तुम रो क्यों रही हो? तो वो लड़की कोई जवाब नहीं देती है, बस उसकी तरफ ताकती है, फिर मुंह घुमा लेती है। फिर वो लड़का उससे पूछता है कि क्या तुमको तुम्हारे पापा ने बारबी डॉल नहीं दी? तो वो कुछ नहीं कहती है, फिर वो मुंह घुमा लेती है। उसके बाद फाइनली वो थक कर कहती है, मेरा नाम अक्षरा है और मुझे बारबी डॉल की ज़रूरत नहीं है। तो वो लड़का हंस के कहता है, हाय, मेरा नाम हरविंदर है, पर तुम मुझे हैरी कह सकती हो। तो अक्षरा कहती है, क्यों, मैं तुमको हैरी क्यों बुलाऊं? तो हैरी कहता है, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स भी मुझे ये बुलाते हैं तो तुम भी मुझे बुला सकती हो। तो हैरी उससे पूछता है कि तुम रो क्यों रही हो? तो अक्षरा बताती है कि उसकी मम्मी नहीं रही, कुछ दिन पहले ही गुजरी है और पापा हमेशा बाहर रहते हैं। वो अपनी एक आंटी शिल्पी के साथ रहती है जो उसका ख्याल रखती है। तो हैरी कहता है, तुम रो मत बेबी, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो अक्षरा कहती है कि मैं बेबी नहीं हूँ, मैं तेरह साल की हूँ। हैरी हंसता है और कहता है, पर तुम तेरह साल की हो, यानी कि तुम टीनेजर हो और तुम मेरे लिए तो बेबी ही हो। थोड़ी देर चुप रहने के बाद अक्षरा कहती है कि अगर आज मम्मी ज़िंदा होती तो मुझे आंटी के साथ नहीं रहना पड़ता और मम्मी को आंटी पसंद भी नहीं आती। अक्षरा की सारी बातें हैरी सुनता है और बड़े ही ध्यान से सुनता है। थोड़ी देर बाद अक्षरा कहती है, क्या मम्मी वापस आ सकती है हैरी? अचानक से हैरी को लगता है जैसे कि उससे किसी ने एक ऐसा सवाल पूछ लिया हो जो कि वो जानता हो। थोड़ी देर बाद हैरी अक्षरा से पूछता है, क्या उसको एक स्टोरी सुननी है? तो अक्षरा कहती है, I love stories, I love the fantasy stories.
हैरी कहता है कि चलो तो मैं तुमको आज एक स्टोरी सुनाता हूँ और यहाँ से वो इस स्टोरी को असल में शुरू करता है। स्टोरी शुरू होती है साहिबा नाम की एक लड़की से, जिसको हैरी ने पहली बार 16 साल की उम्र में अपनी कॉलोनी में देखा था। हैरी बताता है कि साहिबा को देखने से ही लगता था कि साहिबा से कोई भी प्यार सकता कर सकता था। वो एक सूरज की तरह थी, वो सूरज की तरह चमकती थी। दो साल तक तो हैरी और साहिबा के बीच में बस हाय और हेलो ही होता रहा, उससे ज़्यादा बात ही नहीं होती थी। पर धीरे धीरे दोस्ती बढ़ती गई और हैरी की दोस्ती सिर्फ साहिबा से ही नहीं हुई, बल्कि साहिबा की बेस्ट फ्रेंड गिन्नी के साथ भी हुई। हैरी को पता नहीं कब साहिबा से प्यार भी हो गया, पर वो कभी साहिबा से ये बात कह नहीं सका। क्यों? क्योंकि साहिबा किसी और से प्यार करती थी जिसका नाम था सिद्धार्थ, जिसको साहिबा प्यार से सिद्धू बुलाती थी। अब हैरी बताता है अक्षरा को कि साहिबा और सिद्धार्थ की स्टोरी उसको हमेशा से पता नहीं थी, पर जब जब साहिबा उसकी बेस्ट फ्रेंड से गिन्नी से बैठकर पार्क में बात करती थी सिद्धू के बारे में, यानी सिद्धार्थ के बारे में, तब जाके हैरी को असल कहानी का पता चला। वो कहता है अक्षरा से कि किस तरीके से उसने सिद्धार्थ और साहिबा की लव स्टोरी के बारे में सुना, कि कैसे वो पहली बार मिले, कि किस तरीके से एक बार कुछ लड़के एक रेस्टोरेंट में बैठे हुए थे दो ग्रुप्स में, और एक तरफ साहिबा का ग्रुप बैठा हुआ था और एक तरफ सिद्धार्थ का ग्रुप बैठा हुआ था, और वो लोग ट्रुथ एंड डेयर का गेम खेल रहे थे। इस बार सिद्धार्थ के दोस्तों ने कहा कि तुम्हारी बारी है, और सिद्धार्थ ने डेयर चुन लिया। सिद्धार्थ के दोस्तों ने कहा बगल में एक लड़की बैठी है, जाओ उस लड़की से तुम बात करके आओ। सिद्धार्थ बहुत ही पोलाइट लड़का था, इसलिए वो अपनी जगह से उठता है और बड़े ही शिद्दत के साथ साहिबा के पास जाके बैठ जाता है। साहिबा को देखकर भी उसको भी उसी तरीके की फीलिंग आती है जैसे हैरी को कभी आई थी। पर वो साहिबा से बहुत ही पोलाइटली कहता है कि I am sorry, क्या मैं आपके पास बैठ सकता हूँ? साहिबा की सारी फ्रेंड्स सिद्धार्थ की तरफ देखती है और साहिबा खुद भी सिद्धार्थ की तरफ देखती है, पर वो कुछ कहती नहीं है, वो हंसती है। सिद्धार्थ बैठ जाता है वहीं पर और कहता है कि सॉरी, पर ये एक गेम का पार्ट है, मुझे माफ़ करिएगा, मेरे दोस्तों ने यहाँ पे भेजा है मुझे। साहिबा हंसती है और हाय और हेलो कहती है। ये दिन आए और गए हो जाते हैं। एक बार फिर साहिबा से सिद्धार्थ मिलता है और इस बार धीरे धीरे दोस्ती होती है, और दोस्ती कब प्यार में बदल जाती है दोनों को पता भी नहीं चलता है। इधर साहिबा की दोस्ती ना सिर्फ सिद्धार्थ से बड़ी होती है बल्कि हैरी से भी हो जाती है, और इसी वजह से वो हैरी से सिद्धार्थ को मिलाती है। पर हैरी को कभी भी सिद्धार्थ पसंद नहीं था, जैसा कि वो अक्षरा को बताता है, यानी कि हमारी नन्ही से अक्षरा को बताता है कि मुझे कभी भी सिद्धार्थ पहले पसंद नहीं था, पर क्या करता, क्योंकि साहिबा सिद्धार्थ से प्यार करती थी और दो प्यार करने वाले जब एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं तो उनके बीच में किसी को नहीं आना चाहिए।
अक्षरा जब ये सारी बातें सुनती है तो हैरी से पूछती है, क्या वो सिद्धार्थ से सही में नफरत करता था? तो हैरी कहता है कि हाँ करता तो था, पर अब नहीं करता। तो अक्षरा पूछती है, क्यों? तब हैरी बताता है कि असली ट्विस्ट जो है वो अक्षरा कुछ और है और सही में स्टोरी का असली ट्विस्ट अब समझ में आता है, जहाँ से स्टोरी पूरी की पूरी ही बदल जाती है। हैरी बताता है हमारी नन्ही सी अक्षरा को कि क्योंकि वो खुद साहिबा से प्यार करता था और साहिबा सिद्धार्थ से प्यार करती थी, इस बात का गुस्सा उसको हमेशा रहता था। इसीलिए वो चाहता था कि सिद्धार्थ को कुछ ऐसा हो जाए कि साहिबा खुद ही सिद्धार्थ को भूल जाए। और इसी वजह से एक दिन वो अपने एस कार में निकलता है रोड पर, जहाँ पर Siddharth middle of the road खड़ा रहता है मार्केट के बीच में। ये बात हैरी को पता होती है। अब क्या होता है कि हैरी अपने गुस्से से गाड़ी को निकालता है और जाके सिद्धार्थ को ठोकर मार देता है। अब ये भगवान का ही किया कहिए या किस्मत का, सिद्धार्थ को चोट तो लगती है पर उसको कुछ होता नहीं है। पर इस बात से हैरी बहुत डर जाता है और हैरी डर कर अपनी एस गाड़ी भगाता है और घर में जाके घुस जाता है और फिर पाँच दिन तक घर से निकलता ही नहीं है। इधर जब साहिबा को ये बात पता चलती है कि सिद्धार्थ का एक्सीडेंट हो चुका है तो वो भाग के सिद्धार्थ को लाती है और उस आदमी को बहुत कोसती है जिसने कि सिद्धार्थ को एक्सीडेंट किया होता है। पर सिद्धार्थ को ये बात पता ही नहीं रहता है कि ये एक्सीडेंट किया किसने है। इधर हैरी अपने घर में बंद हुए पाँच दिन हो जाते हैं। पाँचवें दिन यानी कि एक्सीडेंट के पाँचवें दिन जब हैरी निकलता है तो वो जाता है एक मॉल में। मॉल में जैसे ही वो गाड़ी पार्क करता है, गराज में ही उसी गाड़ी में आग लग जाता है। यहाँ अक्षरा पूछती है हैरी से कि हैरी, तुमको तो अपने कर्मों की सज़ा मिल गई ना, देखा तुम्हारी गाड़ी को जला दिया भगवान ने, बुरे कर्मों की बुरी सज़ा होती है। तो हैरी कहता है, अक्षरा, उस गाड़ी में मैं भी था, मैं भी उस गाड़ी के साथ ज़िंदा जल, जल गया था। अब थोड़ी देर बाद अक्षरा उसको ताकती है तो हैरी समझ जाता है। हैरी कहता है, हाँ अक्षरा, I am ghost, मैं एक स्पिरिट हूँ, मुझे मरे हुए सात साल बीत चुके हैं। इतना सुनना नहीं था कि अक्षरा वहाँ से दौड़ के भाग जाती है और कहती है कि तुम झूठे हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। और फिर वो वापस ही नहीं आती है। काफ़ी दिन तक अक्षरा का हैरी पार्क में वेट करता रहता है कि शायद आज अक्षरा आ जाए, क्योंकि उसको भी कोई ऐसा मिला था काफ़ी सालों बाद जिसको वो अपनी स्टोरी मरने के बाद सुना सकता था।
पर अक्षरा काफ़ी दिनों बाद नहीं आती है। कुछ दिन बाद जब अक्षरा वापस लौटती है तो देखती है कि हैरी वहीं पे है। अक्षरा उसको एक तरफ़ देखती है और फिर जाके उसके बगल में बैठ जाती है। हैरी चुपचाप हंसता है, कुछ कहता नहीं है। बस वो इतना ही कहता है, अक्षरा डरो मत, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। पर अक्षरा कोई भी रिएक्शन नहीं देती है। कुछ देर बाद हैरी कहता है कि अक्षरा, क्या हम आगे स्टोरी सुने? तो अक्षरा कुछ नहीं कहती। हैरी उस ना को हाँ समझ लेता है और कहानी आगे सुनाने लगता है। हैरी आगे बताता है कि उसके मरने की खबर कभी किसी को थी ही नहीं। क्यों? क्योंकि हैरी को कोई पसंद ज़्यादा करता नहीं था और साहिबा हमेशा सिद्धार्थ के साथ ही बिज़ी रहती थी। वक्त के साथ साहिबा और सिद्धार्थ का जो प्यार है और गहरा हो जाता है। और एक दिन साहिबा अपने फैमिली मेंबर्स से सिद्धार्थ को मिलाने के लिए लेके जाती है, जहाँ पे बहुत ही सख्ती के साथ उसके मम्मी पापा सिद्धार्थ को टेस्ट करते हैं। कहते हैं, ठीक है, तुम तो शादी कर लोगे, पर तुम्हारे पास तो कोई नौकरी है ही नहीं, तुम्हारे ड्रीम्स क्या हैं? तो सिद्धार्थ बताता है कि मेरे, मेरा ड्रीम है मुंबई जाकर हीरो बनना या एक्टिंग करना। साहिबा क्योंकि बहुत प्यार करती थी सिद्धार्थ से, तो वो कहती है, ठीक तो है, तुम एक्टिंग करना और मैं बेकरी चलाऊंगी, क्योंकि साहिबा बहुत ही टेस्टी केक बेक करती थी। और ये बात सिद्धार्थ के दिल को छू जाती है। इधर साहिबा के पापा भी मान जाते हैं शादी के लिए। धीरे धीरे दोनों का रिश्ता और गहराने लगता है। दो तीन साल बाद दोनों की शादी तय होती है। शादी तय होती है अगस्त के महीने में और तारीख होती है बीस, यानी कि बीस अगस्त 2012 को। पर शादी के दस दिन पहले सिद्धार्थ और साहिबा के साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो जाता है। अचानक से न्यूज़ आता है कि सिद्धार्थ की एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है। साहिबा बिल्कुल टूट जाती है। इतना सुनते ही अक्षरा, यानी कि हमारी नन्ही सी अक्षरा, खुद भी रोने लगती है। कहती है, व्हाट, सिद्धू भैया भी मर गए? भगवान ऐसा कैसे कर सकते हैं? भगवान हर अच्छे इंसान को क्यों अपने पास बुला लेते हैं? Harry, this is not fair, this is not fair. Harry कहता है, अक्षरा I know जो तुम कह रही हो वो सही है, पर मेरी पूरी पहले कहानी तो सुनो। तो अक्षरा चुप हो जाती है। इधर वो बताता है अक्षरा को कि किस तरीके से साहिबा सिद्धार्थ के जाने के बाद बिल्कुल टूट जाती है। वो दिन रात सिर्फ एक ही चीज़ रटती रहती है कि सिद्धू वापस आएगा, सिद्धार्थ ज़रूर वापस आएगा, भगवान उसको ज़रूर वापस मुझे दे देंगे। यही कहती रहती थी, हमेशा टूट जाती थी। और साहिबा के मम्मी पापा इस बात से हमेशा टेंस रहते थे कि कहीं किसी तरीके से साहिबा को कुछ ना हो जाए।
इधर गिन्नी को बुलाया जाता है, यानी कि साहिबा के बेस्ट फ्रेंड को, वो भी आती है और सिद्धा साहिबा को सिद्धार्थ के बारे में समझाती है कि हाँ सिद्धार्थ वापस आएगा, सिद्धू ज़रूर वापस आएगा, पर तुमको इसके लिए एक हज़ार अच्छे काम करने होंगे, जो कि गिन्नी जानती थी कि ये इम्पॉसिबल है, इसीलिए वो ये बात कहती है। और क्योंकि अग्रेसिवनेस के साथ साहिबा हमेशा सिद्धार्थ का वेट करती है, तो वो कहती है कि ठीक है, आज ही से मैं आज ही से एक हज़ार काम अच्छे करूँगी ताकि भगवान सिद्धार्थ को, सिद्धू को मुझे वापस दे दे। और वो तुरंत गिन्नी को पकड़ती है और घर से निकल जाती है। निकल जाने के बाद रोड पर वो खड़ी हो जाती है और सबसे आते जाते पूछती है, क्या कोई है जिसको मेरी मदद चाहिए? क्या कोई है जिसको मदद चाहिए? हर रास्ते पे जाके यही बात वो पूछती है। उसके ये हालत देखकर गिन्नी को बहुत तरस आता है, पर पता नहीं अचानक से एक भिखारी आकर उससे कहता है कि क्या तुम मुझे कुछ पैसे दे सकती हो? साहिबा तुरंत अपने बैग से, अपने पर्स से पैसे निकालती है और उसको दे देती है और बहुत ही खुशी के साथ उछलते हुए वो घर पे जाती है गिन्नी के साथ और कहती है कि आज मैंने पहला अच्छा काम कर लिया, फाइनली मैंने पहला अच्छा काम किया, अब 999 अच्छे काम बाकी हैं। और वो आके अपने पापा से कहती है कि पापा, अगर आपके पास भी कोई ऐसा हो जिसको मेरी मदद की ज़रूरत हो, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। गिनी साहिबा के पापा की तरफ देखती है और साहिबा के पापा की तरफ देखकर कह बताती है एक्चुअली एक तरीके से इशारे में कि दिस इज़ इम्पॉसिबल. वो उसने सिर्फ वो चीज़ इसलिए कहा था ताकि किसी तरीके से साहिबा इस चीज़ से निकले, इस ट्रॉमा से निकले। साहिबा के पापा ये बात समझ जाते हैं, कहते हैं ठीक है साहिबा, तुम आराम से रहो, बेकरी तो चल ही रहा है, मैं एनजीओ वाले से बात करता हूँ। और वो जो बेकरी रहता है, वो बेकरी सिद्धार्थ ने साहिबा के लिए शादी के पहले खुलवाया था, उसके लिए गिफ्ट था, क्योंकि सिद्धार्थ चाहता था कि साहिबा का हर सपना पूरा हो। और वो खुद भी कहता था कि मेरे लिए मेरे, मेरा सपना मैटर नहीं करता है, साहिबा मेरा सपना है, वो मेरा प्यार है, इसलिए मेरा सब कुछ साहिबा ही है। इसीलिए साहिबा के पापा भी सिद्धार्थ को बहुत पसंद करते थे और इसीलिए उन्होंने भी साहिबा की मदद करने की कोशिश की। उन्होंने कहा ठीक है, तुम्हारी मम्मी और मेरा तो एनजीओ का बहुत सारा काम होता ही है, अगर वहाँ पे किसी को कोई ज़रूरत पड़ेगी मैं तुम्हें ज़रूर बताऊँगा। साहिबा बहुत खुश हो जाती है। दिन बीतने लगते हैं, छोटे मोटे अच्छे से काम वो करती है पर उसको सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता है।
उसके बाद एक दिन हैरी ऊपर से यानी कि भगवान के पास से ये सब कुछ देख रहा होता है। फाइनली वो यमराज से कहता है कि मुझे साहिबा के पास जाना है, मैं साहिबा की मदद करना चाहता हूँ। यमराज कहते हैं, नो वे डूड, ऐसा नहीं हो सकता। <laughs> ये बात सुनते ही अक्षरा यानी हमारी नन्ही से अक्षरा कहती है, व्हाट, यमराज होते हैं? तो हैरी कहता है, हाँ बिल्कुल होते हैं, चित्रगुप्त भी होते हैं और पूरा टेक्निकल वे में होते हैं, वहाँ पे भी बड़े-बड़े कंप्यूटर्स हैं, सब कुछ मॉडर्न है वहाँ पे, पहले की तरह नहीं है वो जो सींग भैंस वैसा कुछ नहीं है। तो अक्षरा कहती है, हैरी क्या तुम मेरी मम्मी के बारे में बोलोगे यमराज से? उसकी मासूमियत देखकर हैरी कहता है, अक्षरा पहले पूरी स्टोरी तो सुन लो। अक्षरा कहती है, ठीक है हैरी सुनाओ। उसके बाद वो कहता है कि उसने यमराज से बात करी और कहा कि मैं साहिबा से मिलना चाहता हूँ। यमराज तो पहले मना कर देते हैं, पर बहुत फोर्स करने के बाद वो कहता है कि ठीक है, मुझे ज़िंदा मत करो, तो ठीक है सिद्धार्थ को ज़िंदा कर दो। तो वो कहता है कि सिद्धार्थ को ज़िंदा नहीं किया जा सकता, जो एक बार मर चुका है वो मर चुका है, इस बात को तुमको समझना होगा। तो हैरी फ्रस्ट्रेट हो जाता है, यानी कि हैरी की आत्मा फ्रस्ट्रेट हो जाती है, और वो यमराज से कहता है कि कुछ तो करो, ऐसा कैसे चल सकता है आपके यहाँ? तो ठीक है, आप सिर्फ मुझे एक बार हल्का सा उसके पास, यानी हमेशा के लिए बस विजिबल कर दो, ताकि मुझे साहिबा देख सके, मैं उसको सिर्फ हेल्प कर सकूं उसके अच्छे कर्मों में। इस बार यमराज को लगता है कि ये बात तो हो सकती है, तो वो बोलता है ठीक है, मैं तुमको साहिबा के सामने विजिबल कर दूंगा और तुम्हें जब भी मेरी ज़रूरत होगी तुम मुझे सिर्फ तीन बार यम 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 कहना, मैं आ जाऊंगा। ये कहकर यमराज उसको इतने पावर दे देते हैं कि वो लोगों का दुख सुन सके और सिर्फ और सिर्फ साहिबा के सामने ही विजिबल हो सके। और उसके बाद यमराज चले जाते हैं। हैरी पहुंचता है साहिबा के घर और सीधा साहिबा के रूम में घुस जाता है। वहाँ घुसकर वो साहिबा से मिलता है। तो साहिबा पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो हैरी? अब यहाँ पर हैरी को लगता है कि इससे पहले मैं कुछ बताऊँ, वो सबसे पहले साहिबा के मुंह पर हाथ रखता है, कहता है कि पहले मेरी बात सुनो, चिल्लाना मत। तो साहिबा पहले डर जाती है और कहती है कि क्या क्या कहना चाहते हो, इशारे में कहती है। तो हैरी बताता है कि सबसे पहले तो सुनो कि मैं सात साल पहले मर चुका हूँ। दूसरा, मैं भूत हूँ, यानी कि मैं गोस्ट हूँ। तीसरी बात, मैं तुम्हारे पास आया हूँ और सिर्फ तुम्हारे ही सामने विजिबल हूँ।
इसीलिए आप चिल्लाना मत, वरना लोग तुम्हें पागल समझेंगे और किसी को ये बात बताना भी मत, वरना लोग समझेंगे कि तुम पूरी पागल हो चुकी हो। साहिबा एक टक हैरी को देखने लगती है कि ये कैसे हो सकता है, how it's possible. फिर वो कुछ नहीं कहती है, कहती है you are a good ghost, तुम अच्छे हो, ये कहती है। फिर धीरे धीरे हैरी और साहिबा दोनों दो साल तक अच्छे अच्छे कामों को करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हैरी को भगवान ने ये पावर दिया होता है कि वो उन चीज़ों को सुन सके जिस किसी को दुख हो। तो हैरी को जब भी दूर से कोई भी किसी के भी दुख की बातें सुनाई देती थी, वो तुरंत साहिबा को बताता था, जैसे कि कहीं पे एक्सीडेंट होने वाला है या किसी का किसी से झगड़ा हो गया है, और तुरंत साहिबा वहाँ पहुँचती थी और उनकी हेल्प करती थी। धीरे धीरे दो साल इस तरीके से बीत जाते हैं। फाइनली साहिबा को लगता है कि अब उसको हैरी से ये कहना चाहिए कि तुम भगवान के पास जाओ और कहो कि एटलीस्ट वो सिद्धार्थ को वापस अब भेज दें। हैरी को भी साहिबा की बात सही लगती है और वो तुरंत जाता है भगवान के पास या यमराज के पास, दोनों के पास जाकर कहता है कि अब तो साहिबा पर तरस खाओ, बेचारी कितने सालों से सिद्धार्थ का वेट कर रही है, अब आपको क्या चाहिए? तो वो कहता है कि तुम जानते हो हैरी कि ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, हम सिद्धार्थ को वापस नहीं कर सकते हैं, जो मर चुका है वो मर चुका है। हैरी कहता है ठीक है, पर उसके प्यार को देखकर एटलीस्ट इतना तो कर दो कि सिद्धार्थ को जैसे आपने मुझे विजिबल किया है, सिद्धार्थ भी सिर्फ उसके सामने विजिबल हो, क्योंकि साहिबा सिद्धार्थ से बहुत प्यार करती है। यम उसकी तरफ देखता और कहता है तुम भी तो बहुत प्यार करते हो। तो हैरी कुछ कहता नहीं है, पर फाइनली भगवान मान जाते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ये चीज़ पॉसिबल है। तो अक्षरा कहती है इधर कि हैरी क्या सिद्धार्थ भैया सच में वापस आ जाते हैं? तो हैरी कहता है हाँ अक्षरा, फाइनली सिद्धार्थ की आत्मा सिर्फ और सिर्फ साहिबा के सामने विजिबल हो जाती है और इसी के साथ वो पूरी लाइफ अपनी काट लेती है। और आज साहिबा सिद्धार्थ के आत्मा के साथ ही बहुत खुश है क्योंकि वो उसको देख सकती है, भले उसको छू नहीं सकती पर उसको देख सकती है, उससे बातें कर सकती है। इसके बाद तुरंत बाद अक्षरा को लगता है कि ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं अपनी ही स्टोरी सुन रही हूँ, और वो कहती है हैरी ये सब कुछ सच नहीं हो सकता, ये सब झूठ है, तुम भी झूठ हो, तुम सिर्फ मेरा एक इमेजिनेशन हो।
तुमने ये कहानी मेरे से बनाई है, यानी कि मैंने तुम्हें इमेजिन करके ये स्टोरी बना ली है, क्योंकि मैंने भी अपनी माँ को खोया है, मैंने भी एक ऐसे चीज़ को खोया जिससे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करती हूँ। हैरी उसको बहुत समझाता है, बहुत, कि अक्षरा मैं सच हूँ, तुमको विश्वास करना होगा कि विश्वास में बहुत बड़ी ताकत होती है। पर अक्षरा कुछ भी नहीं मानती है। फाइनली हैरी थक के हार के कहता है, अब अक्षरा जब तुमको ऐसा लगता है कि ये पूरी स्टोरी मैंने बनाई है या मैं तुम्हारे इमेजिनेशन हूँ तो मैं तुमसे कुछ कह तो नहीं सकता हूँ, पर एक चीज़ कह सकता हूँ कि विश्वास करना कभी मत छोड़ना, क्योंकि विश्वास में वो ताकत होती है जो किसी चीज़ में नहीं होती है। विश्वास, बिलीव बहुत बड़े बड़े miracles करवा सकती है, प्यार को वापस ला सकती है। अक्षरा थोड़ी देर बाद उठती है वहाँ से और कहती है, हैरी मैं नहीं जानती तुम सच हो या झूठ, पर मैं अब तुमसे कभी नहीं मिलूँगी। वो कहती है, हैरी बाय। हैरी भी हंसते हुए कहता है, बाय अक्षरा, और वो वहाँ से चली जाती है। हैरी उसको दूर से जाते हुए देखता है। अब गाइज़ ये स्टोरी तो मैंने आपको सुना दी, पर अब सोचने की बारी आपकी कि हैरी सही में एक इमेजिनेशन था, क्योंकि लोगों को अक्सर कहते हैं कि हैलुसिनेशंस होते हैं, कि लोग सोचते हैं जो हम सोच रहे हैं शायद वो चीज़ सामने हो रहा हो, या ऐसे कुछ कुछ चीज़ें वापस आ सकती है। पर मेरा मानना ये है कि प्यार और भगवान और विश्वास में इतनी ताकत होती है कि कुछ चीज़ें ज़रूर पॉसिबल हैं। भले ही मरे हुए लोग वापस ना आए, पर सच में miracles होती हैं। अब miracles आप खोजिए, मैं तो स्टोरी सुनाने वाली हूँ। खैर, अब मुमकिन और नामुमकिन का जो फैसला है वो आपको करना है, पर मैं चाहती हूँ कि आप इस स्टोरी को ज़रूर एनालाइज करें और मेरे अगली स्टोरी के लिए मेरे साथ बने रहें। और चाहे तो आप अपनी स्टोरी अपने कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस मेरे वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं अपने अगले वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हो सकूं। Till then bye, see ya for to my next video. Bye bye.